कहते हैं ने जहां चाह वहां राह, अगर वक्ति चाह ले तो राह बन ही जाती है ये कहानी थोड़ी हटके है, ये खबर थोड़ी हटके है, ये वीडियो थोड़ा हटके है यहाँ पर हम आपको दो गाओं के गामिनों की जिवटता बता रहे हैं कैसे अनोंने सरकार और सिस्टम पर निर्बर होने की बजाए, खुद ही अपने बच्चों की चिंता करते हुए, कैसे अपने अपनी स्कूलों में बांस की बांडरी वाल बना डाली। उसके लिए चंदा भी नोंने खुद किया, खुद ही जाकर जंगल से बांस काटे और उसके बाद खुद ही नोंने दोनों स्कूलों की बांडरी वाल बना दी। बजट आया या नहीं आया, बजट आया और खर्च नहीं हुआ, या लैप्स हो गया, उस कहानी में हम नहीं पढ़ते हैं, बलके आपको सीधा सीधा ये बताते हैं, कि जब बांडरी वाल नहीं थी, तो पालगों को चिंता हुई, कि उनके बच्चे पढ़ाई की बाद जब अमाम पालग जिनके बच्चे इन स्कूलों में पढ़ते हैं, वो एकटा हुए, उनने योजना बनाई, चंदा किया, और उसके बाद वो गाउं में पहुचे, गाउं के जंगलों में पहुच गए, कहीं पर बांस करीदे, तो कहीं पर उनने खुदी बांस को काटा, उसके लाकर योजना बद धंग से ग्रामिन इंजिनरिंग का परिचर देते हुए, उनने दोनों स्कूलों के बाहर ये बाउंडरिवाल बना दी, अब बच्चे भी सुरक्षित हैं, बाहर के जो जिवजनतु हैं, वो भी सीधा प्रवेश नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये बेरिक रूड पर दोड़के आजाते थे, गाड़िया उदर से आजाते थे, तो हमारी डर थी, तो हम बच्चे के लिए बात करा था बेटके, फिर सोब मिलके ये लाकड़ी काटके लाया, ये बास काटके लाया, फिर हम सोब मिलके इदर बनाया हैं बच्चे के शुरक्षित के लि लिए तो बनता है कमेंटन्स भी किजेगा औ लाइक भी किजेगा और क्या इस तरीके की जीवरता इस तरीके की सक्रीता सरकारों पर निर्भर रहने के बज़ाए कि इलाके के अन्य पालग भी बता सकते हैं यूँकि आप इतना सोच लीजिए कि सरकार के लिए आप और आपके बच्चे सिर्फ नंबर है लेकिन आपके लिए वो जीवन है उनको सुरक्षित रखना, सुरक्षित रखना उनका बच्च्पन सुरक्षित हो, उनके सिक्षा सुरक्षित हो ये गाउंवालों की भी जिम्मेदारी है पालगों की भी जिम्मेदारी है जो कि मतवार संक्यल के इन दोनों गाउं के ग्रामिनों ने पालगों ने बखुबी निभाई है अब बारी आपके निभाने की है इस वीडियो पर आपकी राय कमेंट बाक्स में जरूर दीजेगा